Hello everyone this is Adnan sir here current affair with Adnan sir के चैनल्स पे आपका हार्दिक अभिनंदन है। सो, रिसेंटली अभी जो कॉमनवेल्थ गेम्स जो 2022 का जो चल रहा है तो लास्ट डे मीराबाई चानू जी ने गोल्ड मेडल ला करके भारत का नाम uh, काफ़ी रोशन किया। उसके साथ साथ आज के दिन जेरेमी जो मिजोरम से बिलोंग करते हैं उन्होंने भी भारत के लिए गोल्ड लाया वेट लिफ्टिंग्स में। सो, काफ़ी प्राउड मोमेंट्स था जब हमारा हमारे भारत का राष्ट्रगान एक दूसरे कंट्रीज़ में जब वो एंथम जो है हमारा बजता है। सो, काफ़ी प्राउड मोमेंट था हमारे लिए आज का कि हमारे हमारे भारत के नाम दो गोल्ड मेडल अब तक का जो है आ चुका है। सो फाइनली हम लोग अपने टॉपिक्स पे रिटर्न आते हैं। जैसा कि मैंने कहा था कि थर्टी फर्स्ट जुलाई 2022 को मैं मोस्ट एक्सपेक्टेड MCQ questions लाऊँगा आपके लिए। सो नॉर्मली ये जो एमसीक्यू क्वेश्चंस है ये railways SSC then PSC और अपकमिंग जो भी एग्जामिनेशंस है सो ये करंट अफेयर जुलाई मंथ का 2022 का मोस्ट एक्सपेक्टेड एमसीक्यूज़ है जिसमें टॉप 50 आपको एमसीक्यूज़ दिख जाएगा हमारे चैनल्स पे और ये पार्ट वाइज आएगा। सो आज के दिन ये पार्ट वन है नेक्स्ट मेरा पार्ट टू आएगा और इसके साथ साथ आपके रिक्वेस्ट में आप जो मुझे कमेंट्स कीजिएगा उसके अकॉर्डिंग मैं वीडियोस बनाऊंगा और आपके लिए और अच्छे अच्छे क्वेश्चंस लाऊंगा। सो आइए चलते हैं, बढ़ते हैं अपने पहले क्वेश्चंस की तरफ कि आज का पहला क्वेश्चन हमारे क्या है टॉप फिफ्टी एमसीक्यूज़ में। सो फाइनली जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है वो रिलेटेड टू आपका है national statistics day observed on, यानी कि जो नेशनल स्टैटिस्टिक्स जो डे है वो कब ऑब्जर्व्ड होता है। सो, इसका आंसर जानने से पहले हम लोग ये जान लेते हैं कि ये जो नेशनल स्टैटिस्टिक्स जो डे है ये किस लिए हम लोग यहाँ पे मनाते हैं इंडिया में और किसको हम लोग इसको रिलेट करते हैं। तो जैसा कि आप लोग आपको मालूम होगा कि फाइव ईयर प्लान जो हमारा था, जो फाइव जो अराउंड 1950, 1951 से जो है शुरुआत हुआ था इसका, देन उसके बाद फिर <clears throat> आगे आगे बढ़ते चला गया, देन बाद में जाकर के फाइव ईयर प्लान जो है वो रिप्लेस होकर के finally so finally national statistics जो डे है ये कब सेलिब्रेट होता है, आ, कब ये ऑब्जर्व्ड होता है और ये किससे रिलेट होता है सबसे पहले। तो जैसा कि आप लोगों को मालूम होगा कि हिंदुस्तान में फाइव ईयर प्लान का कॉन्सेप्ट था, देन उसको रिप्लेस करके रिसेंटली 2015 में नीति आयोग आया। तो आपको ये कमेंट सेक्शन में बताना है कि रिसेंट्स में नीति आयोग जो 2015 में स्टैब्लिश्ड हुआ, सो उसके चेयरमैन कौन है करेंट्स में। आइए जानते हैं कि ये नेशनल स्टैटिस्टिक्स जो डे है ये किस पर्सनैलिटी को रिलेट करता है। सो फाइव ईयर प्लान जो शुरुआत हुआ तो 1956 से 61 में, 1956 से 61 में आपका सेकंड फाइव ईयर प्लान आया था। तो ये मॉडल जो लाने वाले थे वो पीसी महालनोबिस थे। पीसी महालनोबिस मॉडल्स भी कह सकते हैं हम लोग सेकंड फाइव ईयर प्लान्स को, जो 1956 से 61 में आया। महालन महालनोबिस जी जो थे इन्होंने जो है इंडियन स्टैटिस्टिकल इंस्टीट्यूट 1932 में फॉर्म किया। उसके साथ साथ इनको पद्मा विभूषण अवार्ड भी मिला हुआ है 1968 में। 2022 का जो थीम है नेशनल स्टैटिस्टिक्स डे का, Data for, data for sustainable developments. तो आइए इसका आंसर हम लोग जान लेते हैं कि नेशनल स्टैटिस्टिक्स डे कब ऑब्जर्व होता है, तो ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जून में। नेशनल स्टैटिस्टिक्स डे कब ऑब्जर्व होता है आपका twenty ninth June. Okay, then second question की तरफ मूव करते हैं। टॉप फिफ्टी MCQs में जो हमारा सेकंड क्वेश्चन है वो आपका है कि recently, <clears throat> recently autonomous flying wing tech demonstrator developed by, यानी कि रिसेंट में अभी कौन सा autonomous flying wing tech demonstrator develop किया। Option A DRDO, option B ISRO, then option C NASA, then option D JAXA. So first of all हम लोग जानते हैं कि DRDO that is called, uh, जो हमारा इंडिया, इंडिया का एक ऑर्गेनाइजेशन है, uh, डिफेंस, uh, डिफेंस से रिलेटेड आपका डेवलपमेंट एक ऑर्गेनाइजेशन है, उसके साथ साथ आपका इसरो है, Indian space research organisation, then उसके बाद नासा जो अमेरिका का है, जाक्सा, अ, जापान का है। सो रिसेंटली अभी कौन सा फ्लाइंग विंग डेमोन्स्ट्रेटर डेवलप किया, तो इसका आपका आंसर हो जाएगा आपका डीआरडीओ। तो अब आपको बताना है कि डीआरडीओ का एस्टैब्लिशमेंट कब हुआ, एंड देन इसरो का भी रिसेंट्स में कौन-कौन सा, अ, प्रोजेक्ट्स आने वाला है, और उसके साथ साथ, अ, नासा का एस्टैब्लिशमेंट कब हुआ। ओवरऑल आपका ये चलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट जो आज का ती-, तीसरा क्वेश्चन है हमारा वो आपका है कि recently the annual income of each women in self help group raise to rupees one lakh by, यानी कि रिसेंट में क्या हुआ, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने, अ, वो हर एक वुमेन्स के लिए जो सेल्फ हेल्प ग्रुप में रहती है, तो आइए जानते हैं कि सेल्फ हेल्प ग्रुप क्या होता है। तो नॉर्मली जो सेल्फ हेल्प ग्रुप है एक वुमेन्स का एक ग्रुप होता है, पाँच से छः मेंबर का या सात मेंबर का, जो आपस में कोऑर्डिनेट्स करके अपना जो है, अ, खर्च जो है निकालती है और अपना जो काम है वो आपको करती है कोऑपरेट होकर के, जस्ट लाइक ए कोऑपरेटिव, यानी कि कोऑपरेटिव नेचर्स के अकॉर्डिंग काम करती है ये लोग। सो रिसेंटली गवर्नमेंट ने इनका अमाउंट रेज करके वन लाख रुपया कर दिया है। तो आपको ईयर्स बताना है कि ये ईयर्स मतलब कि कब तक का किया है। सो ऑप्शन ए 2026, ऑप्शन बी 2024, उसके बाद फिर आपको ऑप्शन सी 2028, देन ऑप्शन डी आपका 2030। तो इसका फाइनल जो आंसर हो जाएगा आपका वो आपका 2024 हो जाएगा। आइए हम मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ। नेक्स्ट जो हमारा आज का क्वेश्चन है, नेक्स्ट जो हमारा आज का क्वेश्चन है वो रिगार्डिंग आपका क्वेश्चन है recently seen in news POEM platform. Recently एक न्यूज़ पे था POEM platform which is developed by, इसको किसने मतलब किस ऑर्गेनाइजेशन ने डेवलप किया। तो आइए जानते हैं कि सबसे पहले पोएम होता क्या और पोएम का पूरा नाम क्या है। सो पोएम क्या है एक्चुअल में कि P S L V orbital experimental modules है। P S L V that is called polar satellites launch vehicles. So recently क्या हुआ कि अभी किस ऑर्गेनाइजेशंस ने नया एक पोएम प्लेटफॉर्म जो है लॉन्च किया है। सो रिसेंटली अभी, uh, इसके ऑर्गेनाइज करने वाले आपके इसरो हैं, ठीक है। देन इसके बाद डी एल आर एल, उसके बाद डी नंबर आपका नासा। तो इसरो के बारे में आपको अच्छे से जानना बहुत ज़रूरी है, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशंस। आइए मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ।
अभी क्या है कि government of India solar power projects की तरफ भी बहुत ज़्यादा फोकस कर रही है कि किस तरह से सोलर पावर प्रोजेक्ट्स को अच्छा किया जाए, किस तरह से अच्छा बनाया जाए। सो <clears throat> नॉर्मली क्या है कि आपका रामागुंडम फ्लोटिंग जो सोलर पावर प्रोजेक्ट्स है डिक्लेयर्ड ऑपरेशनल ऑन, यानी कि ये जो Ramagundam floating solar power projects है ये ऑपरेशनल कब हुआ, यानी कि कब होगा। सो ऑप्शन ए 1 जुलाई 2022, ऑप्शन बी आपका 5 जुलाई 2022, देन ऑप्शन सी 10 जुलाई 2022 एंड ऑप्शन डी 28 जून 2022। सो इसका नॉर्मली आपका आंसर हो जाएगा 1 जुलाई 2022 का। तो आइए जानते हैं कि सोलर्स को लेकर के इंडियन गवर्नमेंट क्या-क्या इनिशिएटिव लेती है। जैसे as for example Atal Jyoti Yojana, उसके बाद सोलर पार्क स्कीम, देन उसके बाद रूफ टॉप सोलर स्कीम्स, ये सारा कुछ योजना है। उसके साथ साथ ये जो Ramagundam floating solar power project है ये आपका तेलंगाना का है। तेलंगाना के जो अभी सीएम है रिसेंट में वो के सी आर जी है, कल्वकुंटला चंद्रशेखर राव जी। आपको कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना है कि तेलंगाना के प्रेजेंट्स में गवर्नर कौन है। सो आइए मूव कर कि who is the initial chairperson of the financial services institutional bureau, यानी कि, अ, फाइनेंशियल जो सर्विसेज इंस्टीट्यूशनल ब्यूरो के पहले चेयरपर्सन्स कौन है, इनिशियल चेयरपर्सन्स कौन है। Option A Shekhar Sharma, option B Bhanu Pratap Sharma, option C Anurag Verma, option D Vijay Kumar. So हम पहले ये जान लेते हैं कि जहाँ भी फाइनेंशियल सर्विसेज इस तरह का बात होगा तो आपको normally reserve bank of India, NABARD, national housing bank, SIDBI, then EXIM banks यानी एक्सपोर्ट्स एंड इंपोर्ट्स बैंक, तो इन सारे बैंकों का नाम आपको मालूम होना चाहिए और उसके खासकर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के बारे में डिटेल्स एनालिसिस बहुत ज़रूरी है। अ, जैसा कि आपको पहले ये मालूम होगा कि फाइनेंशियल सर्विसेज इंस्टीट्यूशनल जो ब्यूरो है इसका नाम अभी रिप्लेस हुआ रिसेंट में। इसका पहले जो नाम था बैंक्स बोर्ड ब्यूरो था। सो रिसेंट में क्या हुआ कि इसका नाम रिप्लेस होकर के फाइनेंशियल सर्विसेज इंस्टीट्यूशनल ब्यूरो हो गया। अभी रिसेंट 2022 में ही हुआ ये वाला। सो इसके जो इनिशियल चेयरपर्सन है वो जनाब भानु प्रताप शर्मा जी हैं, option number B Bhanu Pratap Sharma ji, this one, अ, जो अभी रिसेंट्स में फाइनेंशियल सर्विस इंस्टीट्यूशनल ब्यूरो के चेयरपर्सन है। सो मूव, अ, नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ। रिसेंटली अभी यूनाइटेड नेशन ओशंस कॉन्फ्रेंस हुआ था 2022 में, और उस कॉन्फ्रेंस से, अ, उस कॉन्फ्रेंस में मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस जो इंडिया की मिनिस्ट्री है ये इसमें मतलब कि वर्चुअली शामिल थी। और एक और हम लोगों का एक एजेंडा है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को लेकर के, एस डी जी, अ, गोल्स को लेकर के, जिसमें गोल नंबर 14 जो हमारा है लाइफ बिलो वाटर्स पे, अ, बात करता है। तो सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि वर्ल्ड ओशन जो डे है वो ऑब्जर्व्ड कब हो-, कब होता है। ऑप्शन ए 8 जून, और ऑप्शन बी फिफ्टीन ऑफ जुलाई 2022, 28 जून 2022, देन 21 जुलाई 2022। तो इसका करेक्ट जो आपका आंसर्स हो जाएगा वो आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, 8 जून 2022। सो आपको वर्ल्ड एशियन जो डे है वो 2022 का 8 जून को वो सेलिब्रेट किया जाता है। इसके साथ साथ आपको यूनाइटेड नेशन का ओशन कॉन्फ्रेंस 2022 ये आपको माइंड रखना है। अ, उसके साथ साथ आपका, अ, Ocean ecosystem world, ministry of earth sciences, ये सारा चीज़ रिमेंबर आपको रखना। तो आइए मूव करते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन जो है क्वेश्चन नंबर एट के carrier fusion and indigenous aircraft which is developed by, यानी कि कैरियर फ्यूजन क्या है कि एक तरह का पहला इंडिजिनस एयरक्राफ्ट कैरियर्स है, ठीक है, एयरक्राफ्ट है जो टाइप 003 है। सो इसको रिसेंट में किस कंट्रीज़ ने अभी डेवलप किया या मैन्युफैक्चर्ड किया या बनाया। तो आइए जानते हैं कि जो एयरक्राफ्ट है वो एक्चुअल में क्या होता है कि नॉर्मली हम लोग फाइटिंग जेट्स के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं, नॉर्मली और भी बहुत सारे वर्किंग के लिए हम लोग काम कर सकते हैं इसके लिए। सो, इससे पहले क्या था कि शैंडंग और लियोनिंग ये भी दो मतलब कि एयरक्राफ्ट था, और उसके साथ साथ कौन सा कंट्री जो है किस नंबर पे आता है एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चरिंग करने के लिए, डेवलप करने के लिए। तो इसका जो ऑप्शन है A number China, B South Korea, C number USA and D number Japan. तो इसका ऑप्शन जो ए है वो आपका चाइना, ये आंसर्स हो जाएगा। सो चाइना के पास और दो एयरक्राफ्ट है, एक आपका शैंडंग है, एक आपका लिया लियाओनिंग है, जो जो चाइना ने यूक्रेन से लिया 1998 में। उसके साथ साथ जो मोस्ट नंबर ऑफ एयरक्राफ्ट है वो किस कंट्री के पास में है, तो वो आपका यूएस के पास में है। और चाइना के पास में जो है आपका वो सेकंड नंबर पे आता है, most number aircraft after the USA. So normally अगर इंडिया का बात किया जाए तो इंडिया के पास क्या है, तो इंडिया के पास I N I N S Vikramaditya और उसके साथ साथ I N S Vikrant. सो आइए मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number nine, Shreyas scheme which is launched by which one of the following ministry, यानी कि श्रेयस एक स्कीम है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का। सो इसको लॉन्च कौन किया अभी रिसेंट मिनिस्ट्री ने? Option A ministry of human resource, option B ministry of skill and development entrepreneurships, option C ministry of finance and option D ministry of earth sciences. So आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सो आपका करेक्ट आंसर इसमें हो जाएगा option number A ministry of human resources. So आइए जानते हैं कि मिनिस्ट्री ऑफ एचआरडी यानी ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट ने लॉन्च किया श्रेयस स्कीम। श्रेयस स्कीम का जो पूरा नाम होता है एक्चुअल में higher education youth and skills, यानी कि जो जो भी अप्रेंटिसशिप्स का जो कोर्स होता है, आईटीआई बोल सकते हैं या फिर आपका पॉलिटेक्निक्स टाइप का कोर्स जो आपका बोल सकते हैं, जो अप्रेंटिसशिप का जो कोर्स होता है, जो जो स्किल्ड फुल कोर्स होता है, तो रिसेंटली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने मिनिस्ट्री ऑफ एचआरडी ने श्रेयस स्कीम लॉन्च किया इसी को लेकर के, scheme for higher education youth and skills को लेकर के। सो आइए जानते हैं कि <clears throat> आपका फाइनेंस रिसेंट मिनिस्ट्री कौन है, तो फाइनेंस रिसेंट मिनिस्ट्री आपकी निर्मला सीतारमन जी है। उसके साथ साथ डिफरेंट डिफरेंट मिनिस्ट्री अपना वर्क करते रहती है। आइए मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर टेन, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है कि ऑपरेशन जो नार्कोज है वो लॉन्च कौन किया, किस ऑर्गेनाइजेशन ने किया? Option A N I A, N I A that is called National Investigation Agency, option B N C B Narcotic Control Bureau, option C R P F Railway Protection Force and option D E D Enforcement Directorate.
सो रिसेंट में भी ईडी का बहुत ज़्यादा चर्चा है। इससे पहले आपका एनसीबी का चर्चा था और उससे पहले आपका एनआईए का चर्चा था। तो ये सारे जो ऑर्गेनाइजेशन ये काफ़ी जो है चर्चित रहती है। तो आपको आंसर बताना है कि ऑपरेशन जो नार्कोज है ये किसने लॉन्च किया, तो ऑप्शन नंबर सी आरपीएफ ने, यानी कि railway protection force. So RPF जो है ये मिनिस्ट्री ऑफ Railway में आती है। ये कब स्टैट्यूट हुआ, तो ये 1957 में स्टैट्यूट हुआ। आरपीएफ का मेनली वर्क क्या रहता है कि Railway प्रॉपर्टीज़ को क्या है आपका सिक्योरिटी प्रोवाइड्स करना। ऑपरेशन नार्कोस के अलावा Railway प्रोटेक्शन फोर्स का और भी कई सारा ऑपरेशंस था, जैसे कि ऑपरेशन आहट, उसके बाद मेरी सहेली इनिशिएटिव्स। ये जो मेरी सहेली इनिशिएटिव है ये नॉर्मली आपका साउथ ईस्टर्न Railway से ये पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर लॉन्च हुआ था 2020 में। उसके बाद आपका ऑपरेशन यात्री सुरक्षा, देन उसके बाद ऑपरेशन नन्हे फरिश्ते। ऑपरेशन जो नन्हे फरिश्ते है वो चिल्ड्रन से रिलेटेड है। सो ये जो लॉन्च हुआ ऑपरेशन नार्कोस थ्रू आरपीएफ के ज़रिए, तो इसमें एनसीबी भी इन लोगों की हेल्प करेगी, national crime narcotic control bureau. और एक बात तो आप याद रखिएगा ईडी के बारे में, एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है राइट now अभी, जो अभी बंगाल में ssc स्कैम का जो केस चल रहा है उसके ऊपर। सो आइए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। रिसेंटली क्या हुआ कि चेन कुरुंजी नाम की एक स्पेची, एक स्पेसिस थी, चेन कुरुंजी नाम की एक स्पेसिस थी जो एक बायोस्फीयर रिजर्व में फाउंड हुई, ठीक है। सो आपको नॉर्मली यहाँ पर ये बताना है कि सेंडरनी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पे लोकेटेड है। सेंडरनी, सेंडरनी वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज कहाँ पे लोकेटेड है? Option A Kerala, option B Tamil Nadu, option C Karnataka, then option D Telangana. So इसका जो आंसर हो जाएगा वो आपका केरला हो जाएगा, option A Kerala. <clears throat> Normally chain kurinji जो स्पेसीज है ये, ये किसको अफेक्ट करती है, ये कैसे अफेक्ट होती है, तो ड्यू टू क्लाइमेट चेंज, यानी कि क्लाइमेट के चेंजेस की वजह से, मौसम के बदलने की वजह से ये अफेक्ट होती है चेन कुरुंजी स्पेसीज। देन उसके बाद साथ साथ अगर हम सेंडरनी वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज का बात करेंगे तो ये आपका केरला में लोकेटेड है, वेस्टर्न घाट्स, और केरला के किस डिस्ट्रिक्ट में, तो कोल्लम डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है। और सेंडरनी जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज है ये अगस्त्य मालाय बायोस्फीयर रिजर्व का एक पार्ट है जो वेस्टर्न घाट्स में लोकेटेड है। आइए मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ। सो आइए मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ। जो नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चंस है वो आपका है कि फर्स्ट ऑटोनोमस नेविगेशन फैसिलिटी तिहान, यानी कि तिहान नाम का एक नेविगेशन फैसिलिटीज़ है, फर्स्ट है ये ऑटोनोमस, इसको लॉन्च किस इंस्टीट्यूट्स ने किया? Option A IIT Hyderabad, option B IIT Roorkee, option C IIT Bombay, then option D IIT Delhi. तो इसका आंसर सिंपली हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए आईआईटी हैदराबाद। जब हम लोग एजुकेशंस का बात कर रहे हैं और आईआईटीज़ का बात कर रहे हैं तो रिसेंटली अभी एनआईआरएफ का एक रैंकिंग्स आया था, नेशनल इंस्टीट्यूशनल रैंकिंग फ्रेमवर्क्स, तो उसमें किस कॉलेज ने सबसे रैंक वन लाया, कौन सा सेकंड रैंक्स पे है, कौन सा आईआईटी का नंबर वन पे है, तो ये भी आपको जानना ज़रूरी है। उसके साथ साथ न्यू एजुकेशन पॉलिसीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देन इसमें जो आपका तिहान दिख रहा है आपको, ये वाला T I H A N Tihan, इसका जो फुल फॉर्म होता है टेक इनोवेशन इसका जो फुल फॉर्म होता है आपका कि टेक इनोवेशन हब ऑन आपका ऑटोनॉमस नेविगेशंस। और इसके साथ साथ ये जो प्रोजेक्ट है तेहान, ये आपका आत्मनिर्भर भारत का प्रोजेक्ट है और स्किल इंडिया का भी प्रोजेक्ट है साथ साथ। सो आइए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है कि recently seen in news Derecho, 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 Derecho क्या है कि डेरेको एक तरह का स्टॉर्म है। डेरेको क्या है कि एक तरह का स्टॉर्म है जो हीट कहाँ किया है आपका, आ, किस कंट्रीज़ में किया है वो आपको बताना है। Recently seen in news Derecho एक तरह का ये स्टॉर्म है, यह भी रिसेंटली कहाँ पे हिट किया है? ऑप्शन है USA, option B Russia, option C Japan, then option D Indonesia. तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा आपका यूएस। सो अभी रिसेंटली में क्या हुआ कि डेरेको नाम का जो स्टॉर्म है ये आपका यूनाइटेड स्टेट्स में हिट किया 2022 को। इससे क्या हुआ कि आसमान जो है वो ग्रीन कलर का जो है, स्काई का जो कलर है वो टोटली ग्रीन हो गया था इसमें। फर्स्ट जो ये एक्चुअल में हुआ था तो वो आपका फर्स्ट जो हुआ था वो आपका रशिया में हुआ था। डेरेको जो टर्म है वो कहाँ से आया, तो ये एक तरह का स्पेनिश टर्म है, स्पेनिश में इसको ला डेरेचा बोल सकते हैं हम लोग। सो आइए मूव करते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की तरफ कि फील्ड्स जो मेडल है विच इज़ रिलेटेड टू, यानी कि फील्ड्स जो मेडल है वो किस सब्जेक्ट से आपका रिलेटेड है। ऑप्शन है physics, option B mathematics, option C chemistry, then option D literature. जो फील्ड्स आपका जो मेडल है वो चीज़ रिलेटेड है आपका मैथमेटिक्स से। सो, कनाडा के जेसी फील्ड्स थे उनके ही नाम से ये एक्चुअल में अवार्ड पड़ा नाम का 2022, या फिर इससे पहले भी चलता था। तो फर्स्ट अवार्ड ये फील्ड्स मेडल का जो पहला अवार्ड है कब से शुरू हुआ, तो 1936 में शुरू हुआ। 2022 में फील्ड्स मेडल किसको मिला, तो यूक्रेन के मैरीना वाया जॉब्स्का को मिला। उसके साथ साथ इसको नोबल पीस प्राइज़ भी बोला, नोबल प्राइज़ भी बोला जाता है, पीस नहीं नोबल प्राइज़ बोलता है मैथमेटिक्स को। किसको, फील्ड्स मेडल्स को। जैसे फील्ड्स के का बिलोंगिंग कहाँ से है, तो आपका कनाडा से है। इसके साथ साथ इंडिया में इस प्राइज़ को कौन सा, कौन से शख्स लेने वाले हैं, कौन से आदमी लेने वाले हैं जो इंडिया में ऑलरेडी इसको ले चुके हैं फील्ड्स मेडल को, तो अक्षय वेंकटेश जी जिन, जिनको 2018 में ये मेडल मिला था। उसके बाद आपका मंजुल वर्गावा जी जिनको 2014 में ये मेडल मिला था। होप आपको ये क्लियर हो गया होगा फील्ड्स मेडल के बारे में। आइए मूव करते हैं नेक्स्ट अपने क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 15, क्या आपका कलेलकर जो कमीशन है वो किस चीज़ से रिलेटेड है? यानी कि कलेलकर जो कमीशन है सेटअप इन, सॉरी कलेलकर जो कमीशन है सेटअप कब हुआ, 1953, option B 1964, option C 1956, then option D 2016। So इसका करेक्ट जो आपका आंसर हो जाएगा वो आपका 1953 हो जाएगा। सो, कलेलकर जो कमीशन है उनको ओबीसी कमीशन भी, बैकवर्ड क्लासेस का कमीशन भी बोल सकते हैं। ये सेटअप कब हुआ था, 1953 में हुआ था। इसके साथ साथ कुछ कमीशन और भी आपको याद रखना है, जैसे कि मंडल कमीशन का रिपोर्ट 1980 में सबमिट हुआ था। रिसेंट में अभी एक ओबीसी का यानी अदर बैकवर्ड क्लासेस का सब कैटेगराइजेशन का एक कमीशन बना, जस्टिस रोहिणी कमीशन।
इकतीस जनवरी दो हज़ार तेईस को बोला गया है कि आपको रिपोर्ट सबमिट करने के लिए ओबीसी से रिलेटेड, और ये जो कमीशन बना है वो आर्टिकल 340 इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के तहत बना है। सो आइए मूव करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है वो आपका है कि the global Findex 2021 released by, option A World Bank, option B International Monetary Fund IMF, option C WTO, then option D UNCTAD. United Nations का एक ऑर्गेनाइजेशन है छोटा सा। सो इसका जो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा कि ग्लोबल फिंडेक्स डेटा जो रिलीज हुआ 2021 का किसने किया, तो ऑप्शन आपका ए वर्ल्ड बैंक। ऑप्शन कौन सा हो जाएगा इसका, option A World Bank. So World Bank में अभी करंटली 189 मेंबर्स है और इसका टोटल पाँच ग्रुप है। ब्रेटन वुड्स कॉन्फ्रेंस से वर्ल्ड बैंक जो है, पहले इसका नाम ब्रेटन वुड्स कॉन्फ्रेंस से आया, देन उसके बाद फिर वर्ल्ड बैंक पड़ा। सो ओवरऑल ये तो हमारा हो गया आज का टोटल 16 क्वेश्चन। इसके बाद मूव करते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number seven, states startup ranking 2021 released by, states startup ranking 2021 released by, यानी कि इसको कौन रिलीज किया, तो ऑप्शन है ministry of commerce, option B ministry of corporate affairs, option C ministry of skill development, then option D NITI Aayog. जल्दी बताइए, आपके, आपके सामने 10 सेकंड्स है कि स्टेट्स स्टार्टअप रैंकिंग 2021 रिलीज किसने किया। ऑप्शन है ministry of commerce, option B ministry of corporate affairs, option C ministry of skill development, then option D NITI Aayog. So इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए। इसका जो करेक्ट आंसर है आपका हो जाएगा option A, ministry of commerce and industries. So current में इसके जो मिनिस्टर है वो जनाब पीयूष गोयल जी हैं। इससे पहले Piyush Goyal ji ministry of railway के मिनिस्टर थे। और अगर बात किया जाए मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स का, तो इसके जो मिनिस्टर है करंट में वो आपकी निर्मला सीतारमन जी है। उसके साथ साथ अगर बात किया जाए ministry of skill development and entrepreneurships का, तो अभी करंट में इसके मिनिस्टर जो हैं वो धर्मेंद्र प्रधान जी हैं। और बाकी नीति आयोग का कौन रिसेंट में चेयरमैन वो आपको कमेंट सेक्शन में बताना ही है। सो, ये हमारे टॉप 50 जो एम सी क्यूज क्वेश्चन है जुलाई 2022 current affairs का, उसका एक पार्ट वन है जिसमें टॉप 17 क्वेश्चन है। नेक्स्ट पार्ट हमारा आ जाएगा। सो, हमारे चैनल से आप लोग जुड़े रहिए और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि हमारा जो ये टॉप 17 क्वेश्चन था आपको कैसा लगा जुलाई 2022 के current affairs से रिलेटेड, जो, जो आपके अपकमिंग एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, चाहे वो Railway हो, ssc हो, psc हो। और मेरे ही चैनल्स पे current affair with Adnan sir पे आप मेरा फैक्चुअल सीरीज़ देखना ना भूलें, जिसमें आपको रेगुलर बेसिस पे या वीकली, वीकली बेसिस पे फैक्ट सीरीज़ करके आपको दिख जाएगा हमारा चैनल्स पे कंटेंट, जो आपके अपकमिंग psc exam और यूपीएससी मेंस के एग्जाम्स के लिए काफ़ी यूज़फुल रहेगा। और बाकी Railway, ssc इन सब एग्जाम्स के लिए हम अपना M C Qs, last year questions का एनालिसिस और साथ साथ कई सारे लेक्चर्स और अपना current affair का सीरीज वो चलाते रहेंगे। So thank you so much हमारे चैनल से जुड़ने के लिए।